To our channel. तो आज की इस वीडियो में जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है free ias coaching से रिलेटेड। ये देखिए गाइज, ये एक इंस्टीट्यूशन है sir syed education revolution mission. इसमें ये लोग free ias coaching provide कराते हैं और इसके बारे में ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना भी चुका हूँ। तो इनकी अभी नई notification आई है जो 2020 की notification है, जो कि 2021 में आपको कोचिंग प्रोवाइड कराई जाएगी। तो इस notification से बात कर लेते हैं इसके बारे में। वैसे आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा ये किससे रिलेटेड है। तो गाइस, सबसे पहले अगर आप इस वेबसाइट पे आना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पर ये S S E R M dot in डालेंगे तो आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। sir syed की ये वेबसाइट है, आप इस पे आ जाएंगे। तो यहाँ देखिए, ये आपको दिख रहा होगा, इसमें पिक्चर्स वगैरह भी हैं। यहाँ पर ये फ्री कोचिंग का इनका एक पूरा निज़ाम होता है। तो फ्री कोचिंग प्रोवाइड कराते हैं ये, अ, टॉप 300 स्टूडेंट को, जिसमें 150 स्टूडेंट्स को ये क्या करते हैं, 150 स्टूडेंट्स को ये हॉस्टल फैसिलिटीज़ के साथ कोचिंग देते हैं। एंड जो बाकी 150 स्टूडेंट हैं उनको सिर्फ क्लासरूम फैसिलिटीज़ मिलती हैं, हॉस्टल फैसिलिटीज़ नहीं मिलती हैं। तो इस वीडियो में आज हम पूरा देखने वाले हैं कि इनकी notification में क्या है, पेपर का क्या पैटर्न है, एज लिमिट क्या है, सेंटर कौन-कौन से हैं और जितनी भी इन्फॉर्मेशन है वो आज इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं। ओके गाइज, तो ये आपको वेबसाइट पर पता लग गया होगा, S S E R M dot in पर जाएंगे तो आपको इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको लिख रखा है एप्लीकेशन notification, इसके बारे में हम देख लेते हैं और पढ़ लेते हैं कि क्या-क्या है इस notification के अंदर। तो स्टूडेंट्स, जो ये वेब, अ, notification है ये तो 10 जुलाई को आ चुकी थी, बट ये वीडियोस अब थोड़ा लेट हो गई मेरे को बनाने में। जैसे ही मुझे पता लगा मैंने चेक करा तो अब मैं आपको बना दे रहा हूँ ये वीडियो। sir syed revolution का मतलब इनका होता है Mission ias 100, इनका एक मिशन है। और ये जो एप्लीकेशन जो आपको सबमिट करनी है उसकी प्रॉपर डेट दे दी है इन्होंने, 10 जुलाई से लेकर के 14 अगस्त के बीच बीच में आपको ये जल्द से जल्द कर देनी है सबमिट। मैं आपको कहूँगा कि अगर आप देने के मूड में हैं, अगर आपको ये एग्ज़ाम देना है तो गाइस जितनी जल्दी हो सके अपना इनरोल हो जाइए, उतनी जितनी जल्दी आप रजिस्टर कर लेंगे उतना ही बेहतर रहेगा आपके लिए। क्योंकि बाद में ऐसा होता है फिर सब लोग एक साथ भरते हैं, फिर वो नो-, फिर जो वेबसाइट होती है वो फिर हैंग करती है, फिर नहीं हो पाता, सर्वर इतना लोड नहीं दे पाता। तो इस वजह से मैं कह रहा हूँ आप अभी भर देना, अपना सेफ साइट होकर के चलना। बाकी देख लेते हैं इसमें क्या-क्या प्रो-, प्रोवाइड कराया जाएगा। यहाँ पर देखो आपको एक, अ, प्री कम मेंस यानी कि दोनों की इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है, और जो कि 2021 में अपीयर होने वाले स्टूडेंट उनके लिए ये कोचिंग प्रोवाइड कराई जाएगी, जिसमें आपको हॉस्टल फैसिलिटीज़ भी दी जाएंगी साथ ही साथ, एंड फ्री सिविल सर्विसेज 2021 ये हो गया। और ये जो है ये minorities S C S T and women's के लिए हैं। वुमेन जो हैं वो अगर जनरल कैटेगरी की हैं तो वो भी अप्लाई कर सकती हैं। ओके, तो ये उनके लिए बेनिफिशियल है, तो वो इस पे अप्लाई करें, बहुत बढ़िया रहेगा। क्योंकि अगर आप जामिया का देखें तो उसमें थोड़ा क्या होता है, कंपटीशन थोड़ा हाई होता है, लोगों को जामिया की free ias coaching के बारे में पता है, इन्फॉर्मेशन है उनके पास, तो वहाँ पर एज ज़्यादा लोग फिर अप्लाई करते हैं। बट यहाँ जो आप देखेंगे sir syed revolution है, इसके बारे में लोगों को पता नहीं है, तो इसलिए इसमें जो लोग, जो स्टूडेंट्स रजिस्टर करते हैं या एग्ज़ाम देते हैं वो बहुत कम होते हैं। इसमें आपके चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं सेलेक्ट होने के अगर आप अच्छे से तैयारी करें।
अब यहाँ पर देखिए both online online and offline classes available. देखिए इसमें कितना अच्छा हिसाब किताब है, ऑनलाइन और ऑफलाइन क्लास दोनों अवेलेबल हैं इसमें। और जो आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन होने वाला है, एंट्रेंस एग्जामिनेशन बारह सेंटर में होगा। ये जैसे कि आपका दिल्ली, बिजनौर, लखनऊ, इलाहाबाद, पटना, कोलकाता, जयपुर, भोपाल, मुंबई, बेंगलुरु, हैदराबाद एंड देहरादून। अब जो आपके नियर बाय हो आप वो चूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर इन्होंने कुछ शर्तें रखी हैं, जैसे कि candidate will have to choose two exam centre of their choice which are given above from entrance exams. इसमें से आपको दो चूज़ करनी है, क्योंकि अभी थोड़ा सा आप देख रहे हैं ना, अभी ऐसी इमरजेंसी वाली कंडीशन है, तो इस वजह से कि बाद में कभी दिक्कत ना हो, एक आप अपने जितने करीबी हों वो दो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, कि बाई चांस एक सेंटर अगर बंद हो तो दूसरे पे जा कर के आप एग्ज़ाम दे सकें। Schedule for civil service prelim का prelim cum mains 2021 coaching programme. अब देखिए यहाँ पर इन्होंने पूरा शेड्यूल वगैरह बता रखा है। देखिए online and offline offline application live on tenth July 2020, ठीक है, यानी कि आपकी जो एप्लीकेशन है वो ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों है, वो वो अब लाइव हो चुकी है। और इसका जो लास्ट डेट ऑफ सबमिशन है वो चौदह अगस्त है, ये तो हम पहले ही देख चुके हैं। अगर आप ऑफलाइन देना चाहते हैं, मान लीजिए आपको ऑफलाइन फॉर्म भरना है, तो सबसे इजी यहाँ पर आप यहाँ पर इन्होंने एड्रेस दे रखा है शाहीन बाग के अंदर बी फिफ्टी फोर बेसमेंट में, ठोकर नंबर सात नियर वर्ल्ड educational स्कूल के पास। आपको अगर आप यहाँ रहते हैं, अगर आप इधर साइड में रहते हैं जामिया मिया में, तो आपको इसे ढूंढने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, ठीक है, आपको ये आराम से मिल जाएगा। तो ये सेंटर्स हैं आपका, सेंटर वन एंड सेंटर टू, यहाँ पर आप जा कर के ऑफलाइन भर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको ऑनलाइन नहीं भर पा रहे हैं, आपको दिक्कत आ रही है, तो आप सीधा जाइए वहाँ पर फॉर्म लीजिए, वहीं पर ही भर दीजिए फॉर्म। ओके गाइज, अब देखिए यहाँ पर इन्होंने जो डेट वगैरह है रिटर्न एग्जाम की वो अभी क्लियर नहीं करी है, बट वीक्स वगैरह में थोड़ा सा बता दिया है कि किस वीक तक क्या क्या हो जाएगा। देखिए यहाँ पर जो एडमिट कार्ड जो इश्यू होंगे वो भी वेबसाइट पे नोटिफाई कर दिया जाएगा। Result of written exam will be announced in first week of November, ठीक है, फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में आपका रिजल्ट आ जाएगा and second week of November में इंटरव्यू हो जाएगा। फाइनल रिजल्ट आपका थर्ड वीक ऑफ नवंबर में आ जाएगा और यहाँ पर जो आपका पूरा कंप्लीटेशन है एडमिशन का वो फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर में निपट जाएगा। Registration for waiting list candidate in two week of second week of December. Okay, जो आपका रजिस्टर वेटिंग लिस्ट वाले उनका सेकंड वीक में फिर रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और एडमिशन भी उनका सेकंड वीक के अंदर अंदर हो जाएगा। स्टार्टिंग फॉर क्लासेस, जो आपकी स्टार्ट होंगी क्लास वो थर्ड वीक ऑफ दिसंबर से स्टार्ट हो जाएंगी। ओके, ये सब इन्होंने एक ब्रीफ आइडिया दे दिया बट एग्जैक्ट डेट नहीं दी है अभी। अब देख लेते हैं यहाँ पर प्रोसीजर क्या पूरा एग्जामिनेशन का, इनका कैसे कैसे एग्जाम लेते हैं, यहाँ पर देख लीजिए। अब जो आपका इन्होंने कहा रखा है जो रिटन टेस्ट होने वाला है जनरल स्टडीज़ का, वो टोटली बेस है किस पे, UPSC मॉडल पे, ठीक है, UPSC मॉडल में। और जो कि आपका एसे राइटिंग होने वाली है वो आप इंग्लिश, हिंदी, उर्दू इन तीनों में से किसी भी लैंग्वेज में लिख सकते हैं। जो आपका टोटल ड्यूरेशन है, टोटल टाइम है आपके एग्जामिनेशन का, वो थ्री आवर है। और यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी है, जैसे कि और एग्जामिनेशन में होती है, one third of the marks आपके डिडक्ट होंगे अगर आपको एक रॉन्ग आंसर लिखते हैं। अब यहाँ पर रिटन टेस्ट में आपके दो पेपर हैं, paper one and paper two.
पेपर वन जो है आपका उसके अंदर आपके साठ क्वेश्चन होंगे और हर एक नंबर मतलब कि हर एक क्वेश्चन एक मार्क कैरी करेगा। And paper one will be allotted one hour. आपको इसके लिए सिर्फ एक घंटा मिलेगा, यानी कि एक क्वेश्चन के लिए सिर्फ एक मिनट मिलेगा। तो उसी हिसाब से आपको अपना एग्जाम अटैम्प्ट करना है। Paper two would consist of essay writing for which the total allotted marks would be sixty. जैसे कि आपका जामिया में होता है, दो एसे पेपर होंगे आपके और जो टोटल सिक्सटी मार्क्स के होंगे, एक मतलब कि थर्टी थर्टी मार्क्स के दो एसे होंगे आपको, और टो, टोटल आपका जो होगा सिक्सटी मार्क्स का एसे का पेपर होगा, जिसमें से आपको दो सेक्शन दिए जाएंगे, उसमें से आपको एक एक चूज़ करना होगा एसे लिखने के लिए। जो टोटल टाइम अलॉट होगा वो आपको एसे के लिए जो होगा वो टू our होगा और बाकी ओवरऑल मिला के अगर आप देखें तो आपको थ्री घंटे मिलेंगे। अब बात करते हैं the total marks for interview personality test would be thirty marks. जो आपका इसके बाद इंटरव्यू होगा, जो पर्सनैलिटी टेस्ट होगा, वो आपका थर्टी मार्क्स कैरी करेगा। Those candidate who have already appeared the graduation or who are in the final year of, of the examination are also eligible to apply. देखिए यहाँ पर सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि जो बच्चे ग्रेजुएशन में कर लिए हैं कंप्लीट वो भी अप्लाई कर सकते हैं, और जो फाइनल ईयर में है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। आपको जामिया, हमदर्द स्टडी सर्कल, ज़कात फाउंडेशन में ये सब नहीं मिलेगा कि जो बंदा थर्ड ईयर में है वो भी अप्लाई करे, वो ग्रेजुएशन मांगते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है कि इन्होंने ये फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट जो थर्ड ईयर में वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, प्लीज़ इस फॉर्म को भर दीजिएगा, बहुत आपको आसानी हो जाएगी। Final merit will be prepared on the basis of both written test and interview marks obtained by candidates. जो आपकी फाइनल मेरिट है, जो आपका रिटन टेस्ट आपने उसमें जो लिखा है और इंटरव्यू मार्क्स जो आपके आएंगे उससे मिला करके आपकी जो मेरिट बनेगी। हॉस्टल फैसिलिटीज़ जो मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि डेढ़ सौ स्टूडेंट्स को दी जाएगी, जो टॉप डेढ़ सौ डेढ़ सौ स्टूडेंट्स होंगे उन्हें दी जाएगी। Only classroom program candidate merit will be lower than the hostel program candidates merit. Okay, जो आपके बाकी 150 स्टूडेंट्स हैं उनको सिर्फ कोचिंग प्रोवाइड कराई जाएगी, हॉस्टल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड नहीं की जाएगी। अब यहाँ पर आपको वही बता रखा, मॉक इंटरव्यू वगैरह भी है यहाँ पर सुविधा, जो बच्चे मेंस एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर लेंगे उनके लिए मॉक वगैरह भी है। टेस्ट सीरीज़ वगैरह भी यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगी जनवरी में, जनवरी से लेकर मई तक, मई तक। और टेस्ट सीरीज़ जो आपकी मेंस की है वो भी जुलाई से लेकर सितंबर तक यहाँ पर टेस्ट सीरीज़ आपकी कराएंगे। देखिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है गाइस। और लाइब्रेरी फैसिलिटीज़ आपको ट्वेंटी फोर आवर्स है पूरे वीक में, आप कभी भी जाओ पढ़ते रहो, बस कोई दिक्कत नहीं है। Scholarship will be provide on the basis of merit and means. Okay, उसी हिसाब से स्कॉलरशिप वगैरह ही प्रोवाइड कराई जाएगी मेरिट के बेस पर। अब यहाँ पर वही बात बता दी गई है जो मैंने आपको बता दी थी। टोटल सीट जो है वो 300 है, जिसमें से 150 सीट्स जो है जिसमें आपको कोचिंग भी दी जाएगी, हॉस्टल फैसिलिटी भी प्रोवाइड कराई जाएगी। और 150 सीट्स ऐसी हैं जिसमें आपको हॉस्टल फैसिलिटीज़ नहीं प्रोवाइड कराई जाएंगी, क्लासरूम प्रोग्राम मतलब को जो भी आपको कोचिंग का प्रोग्राम है वो मतलब कोचिंग वगैरह अलाउ होगी, और जो लाइब्रेरी की फैसिलिटीज़ है और अदर फैसिलिटीज़ हैं वो सारी मिलेंगी आपको। और यहाँ पर यही सब इन्होंने लिख रखा है। एंड बाकी इतना देखिए, हाँ यहाँ पर आपको थोड़ा सा मेंटेनेंस चार्ज ये थोड़ा सा है कि आपको यहाँ पर जमा कराना पड़ेगा थर्टी नाइन थाउजेंड उन लोगों को मेंटेनेंस चार्ज चार्जेस जमा कराना पड़ेगा जो लोग हॉस्टल फैसिलिटी ले रहे हैं और साथ साथ कोचिंग का भी प्रोग्राम कर रहे हैं, ठीक है। और जो स्टूडेंट सिर्फ, सिर्फ क्लासरूम प्रोग्राम में जो सिर्फ कोचिंग ले रहे हैं तो उन्हें twenty five thousand as a maintenance charge जमा कराना होगा। ये आपको बाद में मिल जाता है, बट ये इसलिए जमा करा जाता है बाई चांस स्टूडेंट कोई हॉस्टल की प्रॉपर्टी को या फिर कोई हमारे कोचिंग जहाँ हो रही है वहाँ की प्रॉपर्टी को अगर नुकसान पहुँचाता है या कुछ ऐसा चोरी वगैरह कुछ ऐसा मामला होते हैं तो वो पैसा उनका इस्तेमाल कर लिया जाए कि उससे ये रहता है कि एक सेफ साइड में चलती है कोचिंग भी, क्योंकि ये जो आपको फ्री कोचिंग करा रहे हैं ये भी तो कहीं ना कहीं से पैसा ला रहे होंगे और फिर अगर इनका नुकसान होगा प्रॉपर्टी का तो फिर वो कहाँ से भरेंगे, तो इसलिए एक एज अ मेंटेनेंस के लिए रख लेते हैं। Maintenance charge will paid on that in on one time. ये बाकी इन्होंने ही बता रखा है कैसे आपको ड्राफ्ट के थ्रू वो पे करना है ऐसे करके, और बाय कैश, कैश के थ्रू भी आप दे सकते हैं मेंटेनेंस चार्ज। अब यहाँ पर देखिए फीचर्स क्या है, both online and offline classes available, free regular coaching class facility है, फ्री हॉस्टल एकोमोडेशन है, फ्री वाईफाई फैसिलिटी है आपको, लाइब्रेरी फ्री है, न्यूज़पेपर वगैरह सब मिल जाएंगे हिंदी उर्दू इंग्लिश में जिसमें आपको चाहिए, योजना वगैरह मैगजीन वगैरह मिल जाएंगी, all India prelim test series program जो टेस्ट सीरीज़ वगैरह भी, एंड रेगुलर क्लास टेस्ट होंगे, वीकली टेस्ट होंगे, weekly test compulsory for all student, ठीक है, यहाँ पर कंपलसरी है, देखिए ये चीज़ देना, वीकली टेस्ट देना आपको कंपलसरी है। Selected student interaction special class, मतलब जो और टॉपर्स वगैरह उनसे स्पेशल का उनसे इंटरेक्शन होगा, एंड डाउट क्लियरिंग होगी, डाउट क्लियरिंग क्लासेस भी होंगी, स्कॉलरशिप वगैरह भी प्रोवाइड कराई जाएंगी, और एसी क्लासरूम है, ठीक है, एसी लगाया है विद प्रोजेक्टर फैसिलिटीज़ और सब, मतलब यहाँ पर इन्होंने पूरा बता रखा है, साफ़ सुथरे हॉस्टल क्लासरूम है, यहाँ पर सारी फैसिलिटीज़ बता दी हैं। अब बाकी देखते हैं यहाँ पर इनके थोड़े रूल एंड रेगुलेशन में क्या क्या इन्होंने लिख रखा है। देखिए यहाँ पर इन्होंने रूल्स एंड रेगुलेशन बता रखे हैं, तो यहाँ पर यही बता रखा है कि <clears throat> no annually provided and student mostly, देखिए यही बता रखा है कि अगर आप हॉस्टल से बाहर जा रहे हैं तो थ्री आवर से ज़्यादा तो वो आपको बताना पड़ेगा, और आपको मोस्ट ऑफ द टाइम अपना लाइब्रेरी में ही स्टडी करनी पड़ेगी। और यहाँ पर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं कि गर्ल्स जो है उन्हें दस बजे से पहले पहले अपने हॉस्टल पहुँच जाना है, और जो फूड वगैरह है उसके चार्जेस आपको देने पड़ेंगे। और अगर आप कोई हॉस्टल की प्रॉपर्टी को डैमेज पहुँचाते हैं तो आपका जो मेंटेनेंस चार्ज है वो आपको नहीं दिया जाएगा, ठीक है। Within fifteen days of admission, अगर आप पंद्रह दिन हो गए आपका एडमिशन लिए और आपका मन नहीं लग रहा, आप नहीं लेना चाहते कोचिंग वहाँ पर, तो आप पंद्रह दिन से पहले पहले अपना जो मेंटेनेंस चार्ज है वो ले सकते हैं। अगर पंद्रह दिन से ज़्यादा हो गए तो आपको मेंटेनेंस चार्ज नहीं दिया जाएगा, आपको कोचिंग करनी ही पड़ेगी। ओके, यहाँ पर इन्होंने कुछ शर्तें हैं इनकी, जो आप देख लीजिएगा, अगर आपको ठीक लगे तब आप करिएगा, बट मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया है। आपको ये इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी। और आज के टाइम में अगर आप नॉर्मल इंस्टीट्यूट में जाते हैं कोचिंग लेने के लिए तो फिर बहुत पैसा देना पड़ता है, ढाई ढाई लाख देना पड़ता है, डेढ़ डेढ़ लाख देना पड़ता है। तो गाइज़ ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है माइनॉरिटीज़ के लिए, एस सी एस टी के लिए, तो आप ये कर लीजिए, बहुत अच्छा रहेगा। और जामिया में भी आप क्या देखेंगे, उसमें कॉम्पिटिशन बहुत है, यहाँ कॉम्पिटिशन नहीं है। पिछले साल पता है कितने बच्चे इसमें बैठे थे? सिर्फ 800 बच्चे। सोचो 800 में से 300 आना आसान है कि फिर कि 8000 में से 3000 आना, तो 300 आना ज़्यादा आसान है। तो वही है कि जामिया में ज़्यादा बच्चे अप्लाई करते हैं, बट यहाँ पर जो है अवेयरनेस नहीं है, इसलिए बच्चे कम अप्लाई कर रहे हैं। तो गाइज़ प्लीज़ अप्लाई करिएगा, आपके लिए इसमें फ़ायदा रहेगा। और यहाँ पर इन्होंने देखिए कंपलसरी कर रखा है कि आपको रेगुलर एंड वीकेंड टेस्ट देने पड़ेंगे हर स्टूडेंट्स को। अगर आप दो टेस्ट में एबसेंट रहते हैं तो आपको रस्टिकेट भी किया जा सकता है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, कहीं ऐसे ही चलते रहो, नहीं दे रहे टेस्ट वगैरह। अगर आपको हेल्पलाइन के लिए आप ये नंबर दे रखे हैं यहाँ पर, आप इन नंबर पे कॉल करके कोई भी क्वेरी हो तो पूछ सकते हैं। ओके गाइज, I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेशन रही होगी। तो प्लीज़ गाइज इस वीडियो को शेयर करें कि ताकि और स्टूडेंट तक ये पहुंच सके जिनको ज़रूरत है वाकई में कोचिंग की और वो ias बनना चाहते हैं, तो उनके लिए बहुत आसानी हो जाएगी। ओके गाइज, तो इस वीडियो को जिस भी प्लेटफॉर्म पे आप हैं सोशल मीडिया के, उस पर शेयर करना ना भूलें, ये ध्यान रखिएगा। ओके गाइज, मिलते हैं अपनी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।